नमस्कार, मैं विजय। दस साल में एक विभाग जिसका नाम अखबारों की सुर्खियों से लेकर संसद के गलियारों में गूंजता है, वो है E D. चुनाव हो या सत्ता परिवर्तन की हल्की भी गुंजाइश, वहां E D की चुस्ती दिखती है और मुख्यमंत्री से लेकर इत्र व्यापारी तक सब तुरंत कटघरे में होते हैं। सत्ता का सबसे असरदार वेपन बताया जाने वाला यह विभाग भी दो दुकानों के सिस्टम को चलाता है। पहली दुकान के काउंटर पर तो मन की बात तुरंत कार्रवाई में तब्दील हो जाती है और कार्रवाई अगर मन मिल गया तो खत्म भी हो जाती है। दस साल में E D की धमक और इसका खेल सबने देखा। delhi से लेकर झारखंड तक इसने किसी को नहीं बख्शा, क्योंकि मामला दुकान के उस काउंटर का था जहां एनकाउंटर का साफ आदेश था। ऐसा हम नहीं, मौजूदा नेता विपक्ष राहुल गांधी भी कहते हैं और आजकल E D की बातें संसद में गूंज रही हैं। वहीं दूसरी दुकान के काउंटर पर एनकाउंटर तो दूर की बात, वहां काउंटर या तो खुलता ही नहीं है या ठेके पर खुलवाया जाता है। ऐसे महज हम आरोप नहीं लगा रहे, पर आरोपों में यह आपको बताना चाह रहे हैं कि पाँच दस करोड़ के घोटाले में तो E D कॉलर घसीटते हुए लोगों को अंदर डाल देती है, तो आठ सौ करोड़ के मामले में वो खुद अपने कॉलर में मुंह छुपाए क्यों घूम रही है। कोर्ट के चार हफ्ते के आदेश पर भी उसका रवैया काउंटर बंद कर आराम फरमाने जैसा ही था। जे के एम इंफ्रा के मैनेजिंग डायरेक्टर का कद क्या उन सभी नेताओं मुख्यमंत्रियों से ऊपर हो गया है जो आज E D की गिरफ्त में है? शायद गौरव जालान की राजनीतिक छतरी ज़्यादा ताकतवर है और उसके छाया में E D बेबस होकर गौरव जालान के गोरख धंधे की जांच गौरव जालान के ही सी ए कंपनी को देकर सबूत बिहार की बाढ़ में निपटवा देती है। यह कोई हवाई आरोप नहीं, बल्कि E D के आई ओ मयंक अरोड़ा ने कोर्ट के आदेश का पालन करते हुए अपनी जवाबी कार्रवाई की रिपोर्ट में लिखा है, जो E D के आला अधिकारियों को जलील होने पर न सिर्फ मजबूर करेगा, क्योंकि यह अगर शिकायतकर्ता वैभव जालान की माने तो कोर्ट में E D द्वारा दिए गए कागजों को गहनता से देखा जाए तो रुपए का खेल समझ में आ जाएगा। वैभव जालान ने लिखित में E D की दूसरी दुकान में चल रहे खेल के सबूतों के साथ आला अधिकारियों को सौंपा है, जिसमें महज ठेके पर जांच ही नहीं बल्कि E D अधिकारियों ने अपने रिश्तेदार, नातेदार और पूरा खानदान सबको वसूली की चाकरी पर लगा रखा है। पर अमृतकाल की रोशनी में E D के आला अधिकारी इस पर रतौंधी की एक्टिंग में लगे हैं। दूसरे दुकान के काउंटर पर दो साल बीत गए, पर मजाल है कि एफ I R पर कोई कार्रवाई हुई हो, अरेस्ट या कोई पूछताछ हुआ हो। शायद E D गौरव जालान को विदेश भागने का इंतजार कर रही है, क्योंकि मामला दस पाँच नहीं आठ सौ करोड़ का है। क्योंकि दो साल में शानदार आवाभगत तो हुई है गौरव जालान की, पर ई सी आर रजिस्टर करने का वक्त E D को नहीं मिला। जबकि शिकायतकर्ता वैभव जालान ने मैं सबूत सभी कागज आला अधिकारियों को मुहैया कराए हैं। यहां तक कि गौरव जालान के साथ काम करने वाली कंपनियों की भी जानकारी शिकायतकर्ता ने दी, पर मामला वही ढाक के तीन पात।
प्रधानमंत्री और उनकी सरकार पर अगर कोई उंगली उठा रहा है तो शायद ED की यह दो दुकान का पद्म व्यूह है, या यूं कहें चक्रव्यूह है। यकीन मानिए, ऐसी सुस्त ED दूसरी दुकान पर महज आम जनता को खौफ में जीने का और बाकियों के छाया में खुद खौफ में रहने का नाटक करते हुए चुस्ती दिखाने का करती है, और यह खुद भ्रष्टाचार को बढ़ाने वाला बड़ा सिस्टम बनता जा रहा है। अगर इस पर ED की अपनी पूरी गहनता पर जांच करने के लिए सरकार या कोर्ट स्वतः संज्ञान ले लें तो मामला साफ हो जाएगा, क्योंकि सत्ता के चाबुक के रूप में इस्तेमाल हो रही ED हर उस जगह चुस्त है जहां पर राजनीतिक मायने रखते हैं। तो ऐसे कितने वैभव जालान के केस हैं, ऐसी कितने शिकायतें हैं जिनके कागजों को दबाए हुए ED अब भी अपनी दूसरी दुकान की कार्रवाई खुलेआम चला रही है, जो काउंटर या तो ठेके पर चलता है या वसूली में पूरा परिवार काम करता है। देखते रहिए, जुड़े रहिए local news of India, गांव की गूंज दिल्ली तक।